नमस्कार, JABALPUR LIVE के इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आकाश। पिछले 3 दिनों से हो रही बरसात को लेकर जिला प्रशासन सतर्क हो गया है। नर्मदा पे आ रहे उफान को ध्यान में रखते हुए जिला कलेक्टर ने सतर्क रहने की अपील की है। प्रशासन अमले को लेकर सतर्क कर दिया गया है।
देखिए, अभी पिछले कई दिनों से लगातार बारिश हुई है और नर्मदा जी के जो बरगी डैम के जो गेट हैं वो भी 17 गेट खुले हुए हैं। और बारिश होने के कारण कुछ बैक वाटर्स जो है कुछ नालों में आया है, लेकिन हमारी टीम अलर्ट है और जो टीम है वो बचाव कार्य से लेके तो उनको सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने के लिए राजस्व की, नगर निगम की और होमगार्ड की, SDRF, NDRF वगैरह की टीम सभी अलर्ट।
कैंट के भाजपा विधायक अशोक रोहाणी ने भाजपा के एक प्रतिनिधि मंडल के साथ कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में यह मांग की गई कि जिन लोगों के कोरोना सैंपल लिए जा रहे हैं उनकी जांच रिपोर्ट जल्द से जल्द दी जाए।
कोविड की जो महामारी चल रही है उसमें गंभीर रूप से जो ग्रसित मरीज और संदिग्ध मरीजों की सैंपल लेने के बाद रिपोर्टें 2-2 दिन न आने के कारण उन मरीजों को समय पर इलाज नहीं मिल पाता है। हमने आज इस बात का आग्रह किया है कि उनकी रिपोर्टें अगर 4 घंटे में आ जाएंगी तो उनको सही समय पर इलाज मिल जाएगा और उनकी जो गंभीर स्थिति बनी रहेगी उसमें सुधार होगा। और कलेक्टर महोदय ने इस बात को माना कि हम शीघ्र उनकी रिपोर्ट सैंपल लेने के अंतर्गत 8 घंटे के अंदर उसकी हम रिपोर्ट देंगे ताकि उनका सही समय पर इलाज हो।
पिछले 3 दिनों से हो रहे बरसात के चलते शहर में हालात बिगड़ने लगे हैं। शहर के पौष इलाकों तिलहरी में सी चेतन कॉलोनी में बरसात का पानी घरों के भीतर भर गया। कॉलोनी वासियों के इस समस्या से शनिवार को दोपहर तक परेशान होना पड़ा।
रात से है, कंधे तक का है पूरा पानी।
ये अक्सर क्या बारिश में भरता है? पूरा बता दीजिए एक बार।
हाँ, बारिश में हमेशा ऐसी पानी भर जाता है, पूरा कंधे तक आ जाता है। रात को 4 बजे तक पूरा रूम में पूरा पानी आ गया।
अधिकारियों को बताया आपने शिकायत की कभी?
आए तो थे अधिकारी, कुछ करे ही नहीं। पिछले बार भी पानी भरा था, देख के चले गए, अभी तक कुछ किए ही नहीं।
रेलवे से मिली जानकारी के अनुसार गुरुवार शुक्रवार को हुई तेज बरसात को देखते हुए रेलवे के इंजीनियरिंग विभाग ने ट्रैक सर्किट सिस्टम की निगरानी के लिए मानसून पेट्रोल मैन और वॉचमैन को पटरियों के किनारे तैनात कर दिया है। ट्रैक सर्किट सिस्टम को इस तरह से विकसित किया गया है कि यदि कहीं लगातार बारिश के बाद अगर पानी रेल पटरी के ऊपर आ जाता है तो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम के जरिए उसकी सूचना मिल जाती है। नगर निगम के निवाह में शहर के केवल 69 जर्जर मकान हैं जिन्हें तोड़े जाने की प्रक्रिया जारी है। अब तक उसने 10 मकान तोड़े हैं। शहर में 2,70,000 के करीब मकान हैं जो नगर निगम के राजस्व विभाग में दर्ज हैं। इनमें से आधे से ज्यादा बेहद पुराने आवास हैं। कई मकान तो अपनी उम्र के 100 साल और इससे भी ऊपर का वक्त भी निकाल चुके हैं। अब तेज बारिश होती है तो ऐसे मकान ढहकर दुर्घटना को जन्म देते हैं।
जर्जर भवन की कार्रवाई नगर निगम को केवल बारिश के वक्त याद आती है। इसमें तंग गलियों में स्थित होने, न्यायालयीन प्रकरण लंबित होने से इन्हें तोड़े जाने में समस्याएं आती हैं। इसी बीच जब कोई जर्जर भवन ढह जाता है और मौतें होती हैं तो कुछ समय के लिए सक्रियता नजर आती है, जिसके बाद फिर सब कुछ वैसा का वैसा चलने लगता है। बीते सप्ताह हनुमानताल थाना क्षेत्र के सठिया कुआं के पास 2 मंजिला पक्का भवन ढहने से एक परिवार के 3 सदस्यों की मौत हो गई थी। इसके बाद नगर निगम ने इस मकान को ढाया था। इसी तरह 4 मकान एक के बाद एक जर्जर होने में ढाए गए थे। इस तरह इस सीजन में नगर निगम ने करीब 10 मकानों को ढा चुका है, जबकि उनकी नजर में 69 मकान ढाए जाने लायक हैं। इसी के साथ बुलेटिन वक्त चला छोटे से ब्रेक का, जल्द हाजिर होंगे।
होटल गौरीशी भोपाल शहर के बीचों बीच स्थित ठहरने की सर्व सुविधा युक्त जगह है। Room available in affordable prices. Our facilities: free wifi, AC, TV, parking, security, lift, full sanitized room, toiletry kit. Hotel Gaurishi, hall number 8, Chittor complex, MP Nagar, zone 1, Bhopal. Phone number 7898128620।
Break के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। 1 सितंबर से बसों का संचालन शुरू होने का संशय है। दरअसल बस ऑपरेटर अपनी मांगों को लेकर अड़े हुए हैं और अब तक उनकी मांगें पूरी नहीं होंगी। वे किसी कीमत पर बस नहीं चलाने को तैयार हैं। हालात बेहद खराब हैं। लोगों को आसपास के जिलों में जाने तक के साधन नहीं मिल रहे हैं। वहीं चालक परिचालक भी भुखमरी से जूझ रहे हैं। इसके बावजूद बस ऑपरेटर अपनी मांगों को पूरा होने के पहले मानने के मूड में नहीं है। जबलपुर बस ऑपरेटर एसोसिएशन के अध्यक्ष कमल किशोर तिवारी पिंटू ने इस बारे में कहा कि हम नहीं चाहते कि बसों के पहिए थमे रहें। ये हमारी रोजी रोटी है, मगर हमारी मजबूरी को भी शासन को समझना चाहिए। एक बस पर 70,000 से ऊपर का टैक्स उस वक्त का बकाया है जबकि बसें खड़ी रही थी। अब इसे माफ करने की मांग कर रहे हैं, जो पूरे प्रदेश में करीब 9 करोड़ रुपए होता है। कोरोना संक्रमण के फैलाव को रोकने के लिए शनिवार की रात 10 बजे से सोमवार की सुबह 5 बजे तक जिले में 31 घंटे का टोटल लॉकडाउन लगा दिया गया है। कलेक्टर कनुवीर शर्मा ने अनलॉक 3 के तहत दी गई छूट में 29 अगस्त रात 10 बजे से 31 अगस्त की सुबह 5 बजे तक विराम देने के आदेश जारी कर दिए हैं। लॉकडाउन के दौरान जिले की सीमा में शराब दुकान सहित सब कुछ बंद रहेगा। ना तो फल, सब्जी, किराना, राशन, जनरल स्टोर खुलेंगे, ना ही कोई व्यक्ति बेवजह घूम फिर सकेगा। दो पहिया, चार पहिया वाहनों से आवाजाही पर पूर्णतः रोक रहेगी। लॉकडाउन अवधि में आवश्यक वस्तुओं में शामिल दूध, दवा, गैस, ईंधन की सप्लाई चालू रहेगी। बीती रात से बिजली ने जो आंख मिचोली शुरू की वो शनिवार तक जारी रही। कई क्षेत्रों में रात भर बिजली का आना जाना जारी रहा। बिजली अधिकारी तकनीकी खराबी को दुरुस्त भी नहीं कर पा रहे थे क्योंकि बारिश तेज होने के कारण काम नहीं हो पा रहा था। दिन भर में करीब 500 के ऊपर बिजली शिकायत दर्ज हुई। अधीक्षण यंत्री आई.के. त्रिपाठी ने बताया कि नवागांव सब स्टेशन पर तकनीकी खराबी आने की वजह से शहर के कई इलाकों में बिजली बंद है। करीब आधे घंटे तक दर्जन भर से ज्यादा फीडर बंद रहे। इसमें Gada Yadav colony, Vijaynagar, Trimurti Nagar, civic centre सहित अन्य जगह के लोग काफी परेशान हुए। सुबह के वक्त भी बारिश नहीं थमने से सुधार करने में परेशानी हुई। Hathital feeder, Bhimnagar, Gokulpur, SP office के नीचे समेत कई क्षेत्र अंधेरे में रहे। बारिश के दौरान ही कई फीडर में सप्लाई चालू हुई। इस दौरान व्यक्तिगत शिकायत भी ढेरों दर्ज हुई। बताया जा रहा है कि बारिश की वजह से पोल पर चढ़कर काम करने में परेशानी आई। ऐसे में व्यक्तिगत शिकायतों के निराकरण में समय लगा।
जबलपुर जिले सहित डिंडौरी और मंडला में हो रही तेज बारिश से नदी नाले उफान पर हैं, जिसका सीधा असर नर्मदा के प्रवाह पर देखा जा रहा है। बरगी बांध के जलभराव क्षेत्र में तेजी से जलस्तर बढ़ रहा है। बांध के जलस्तर को नियंत्रित करने के लिए बरगी बांध प्रशासन ने शुक्रवार शाम 5 बजे पूर्व से खुले 9 गेटों को बढ़ाकर 17 कर दिया है, जिससे नर्मदा उफान पर आ गई है और पुल पुलिया घाट डूब गए हैं। बांध प्रशासन ने जबलपुर, नरसिंहपुर, होशंगाबाद जिले के प्रशासन को भी सूचित कर बांध के निचले क्षेत्र के सभी रहवासियों से सतर्क रहने और घाटों और डूब क्षेत्र में प्रवेश न करने का आग्रह किया है। बरगी बांध में बढ़ रहे जलस्तर को नियंत्रित करने के लिए बांध प्रशासन ने 21 में से 17 स्लिपवे गेट औसतन 2.59 मीटर की ऊंचाई तक खोल दिए हैं। रानी अवंतीबाई लोधी सागर परियोजना के मुख्य अभियंता BS Dhurve के मुताबिक 17 गेट से 2,33,144 क्यूसेक पानी छोड़ा जा रहा है। प्रदेश के स्कूलों में प्रवेश की अंतिम तिथि अब 30 सितंबर होगी। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने राज्य सरकार की अर्जी पर ये निर्देश दिए हैं। जस्टिस विजय कुमार शुक्ला की सिंगल बेंच ने राज्य सरकार को आगे भी ये अवधि बढ़ाने के लिए आवेदन दायर करने की छूट दी है। कोर्ट ने अपने ही पूर्वादेश को संशोधित कर दिया है, जिसमें प्रवेश प्रक्रिया समाप्त करने की अंतिम तारीख 12 अगस्त निर्धारित की गई थी। राज्य सरकार की ओर से अर्जी पेश कर उप महाधिवक्ता स्वप्निल गांगुली ने कोर्ट को अवगत कराया कि 29 मार्च 2001 को हाईकोर्ट ने इस संबंध में एक याचिका का निराकरण किया था। कोर्ट ने अपने आदेश में कहा था कि प्रदेश के स्कूलों में प्रवेश प्रक्रिया जुलाई माह के अंत तक पूरी कर ली जानी चाहिए। किसी भी सूरत में यह तारीख 12 अगस्त से अधिक नहीं बढ़ाई जानी चाहिए। उप महाधिवक्ता गांगुली ने कोर्ट को बताया कि वर्तमान कोरोना काल की परिस्थितियों के लिहाज से स्कूल खोलना फिलहाल असंभव है। इसे देखते हुए सरकार ने सभी निजी सरकारी स्कूलों को 30 अगस्त तक स्कूल बंद रखने के आदेश दिए हैं। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।